Fertilization membrane and cortical events. First the contents. Single fertilization, microvilli surround the sperm, ionic changes, fertilization membrane and the gray crescent formation. So first the single fertilization. Students अगर हम सिंपली देखें तो जो एग्स हैं normally one egg is fertilize by one sperm, लेकिन जो नंबर ऑफ स्पर्म जो अप्रोच कर रहे हैं एग को वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए इंश्योर ये करना ज़रूरी है कि एक एग को एक ही स्पर्म क्या करेगा, फर्टिलाइज करेगा। तो नॉर्मली वन एग और वन स्पर्म जब फर्टिलाइजेशन करेंगे तो जाइगोट बनेगा। It is a diploid. Most of the animals जो हैं वो टू एन नंबर कैरी करते हैं क्रोमोसोम्स का। वन एन क्रोमोसोम उधर से आएगा, स्पर्म से आएगा, और वन एन जो है वो एग से आएगा। तो अगर एक से ज़्यादा स्पर्म्स जो है वो फर्टिलाइज कर देते हैं तो जो क्रोमोसोमल कंप्लीमेंट, जो क्रोमोसोमल नंबर है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, सेट ऑफ क्रोमोसोम। जैसे अगर दो स्पर्म्स एंटर हो जाते हैं तो it will be three N. तो थ्री एन वाला जो ऑर्गेनिज्म है वो सर्वाइव नहीं करेगा एनिमल्स के केस में, because most of animals they are diploid, they carry two N number. जैसे ह्यूमन हम हैं तो हमें हाफ क्रोमोसोम अपने फादर से मिलते हैं, फादर के स्पर्म से twenty three chromosome, that is one set, उसको वन एन बोलेंगे। जैसे मदर से आने वाले जो है they are twenty three chromosome, that is also one set, उसको भी हम वन एन कहते हैं। तो one N from father, one N from mother, it will be two N, diploid number जब होगा। तो अगर फर्टिलाइजेशन के दौरान एक एग को दो स्पर्म फर्टिलाइज कर रहे हैं तो फिर क्या होगा कि एक एन एग का और दो स्पर्म का टू एन आ जाए तो it will be three N. तो थ्री एन वाला जो ह्यूमन है उसकी डेवलपमेंट ही पॉसिबल नहीं है, वो आगे जाइगोट या वो डेवलपमेंट ही नहीं होगी। इसलिए जो सबसे फर्टिलाइजेशन के अंदर जो क्रिटिकल थिंग है वो इस चीज़ को इंश्योर करना है कि एक एग को सिर्फ एक ही स्पर्म क्या करे, फर्टिलाइज करे, जिससे आगे जो है वो जाइगोट फॉर्मेशन जो है वो हो सके। अब नॉर्मली अगर हम देखते हैं तो ह्यूमन में कि ह्यूमन के केस में एक एग के लिए जो फर्टिलाइजेशन के टाइम जो एजैकुलेशन है, जो मेल स्पर्म्स है वो मिलियंस की तादाद में होते हैं। तो उन मिलियंस में से बहुत सारे स्पर्म्स जो होते हैं they reach to the egg. तो लेकिन जो सबसे वही एग जो सक्सेसफुली फर्टिलाइजेशन सबसे पहले करेगा वही क्या होगा कि आगे जाइगोट फॉर्मेशन में हिस्सा देगा। जबकि एक स्पर्म के फर्टिलाइज करने के बाद जो नेक्स्ट स्पर्म है उसके लिए एग जो है it becomes इनरिस्पॉन्सिव, एग जो है उसको रिस्पॉन्स ही नहीं करेगा। सेकंड स्पर्म कभी भी एग को जो है वो पेनिट्रेट नहीं कर सकेगा, उसके एग के अंदर एंटर नहीं हो सकेगा। तो अब इसमें अगर इवेंट्स की बात करें, सबसे पहले जैसे ही एग जो है, जो स्पर्म जो है when it reach it approach to the egg, तो एग के ऊपर आपको पता है कि वाइटलिन Membrane होती है। वाइटलिन Membrane के ऊपर बेसिकली जो स्पर्म्स का हेड है उसके अंदर जो है वो एंजाइम्स हैं। एंजाइम जब जैसे रिलीज़ होगा तो वाइटल Membrane जो है, जो एग के ऊपर एक कवर है, उसको स्पर्म जो है वो क्या करेगा, उसको होल करेगा, पोर क्रिएट करेगा and it will approach to the egg. जैसे ही एग के प्लाज्मा Membrane को टच करेगा या उसके करीब पहुंचेगा तो एग की प्लाज्मा Membrane के ऊपर बहुत सारी माइक्रोविलाई मौजूद हैं। तो they microvilli they will encapsulate the sperm, वो स्पर्म को इनकैप्सुलेट कर लेंगे। जिसके बाद क्या होगा, स्पर्म जो है वो माइक्रोविलाई के अंदर फिर चूँकि कंट्रैक्टाइल फिलामेंट्स होते हैं, दे विदड्रॉ या उसको क्या होता है कि स्पर्म के अंदर जो है स्पर्म्स को एग के अंदर जो है वो विदड्रॉ कर लिया जाता है उसको। तो ये एक सिंपल यानी कि माइक्रोविलाई जो है, जो सबसे पहले स्पर्म एग को अप्रोच करेगा, माइक्रोविलाई उसके गिर्द सराउंड करेंगे उसके हेड के अराउंड, और उसके बाद उसको जब वो इनवर्ड जो है या एग के अंदर जो उसको ले आया जाएगा। Once one sperm enters into the egg, जैसे एक एग जो है उसके अंदर स्पर्म एक एंटर हो जाएगा तो उसके बाद सेकंड जो स्पर्म है उसकी एंट्री को फौरी तौर पर ब्लॉक कर दिया जाता है। अब इसके सबसे जो पहला इवेंट है वो ये है कि एग की जो Membrane है उसके ऊपर जो चार्जेस हैं वो फ़ौरन से रीशफल किया जाता है, उसको चेंज कर दिया जाता है। तो जैसे ही चार्जेस चेंज हो जाएंगे तो अब ये एग की Membrane जो है ये स्पर्म को रिस्पॉन्स ही नहीं करेगी, तो egg membrane will be, will be irresponsive, ये रिस्पॉन्स नहीं करेगी सेकंड स्पर्म को। जब सेकंड स्पर्म को रिस्पॉन्स नहीं करेगी तो इसका मतलब सेकंड स्पर्म जो है it can't enter into the egg, ये एग में एंटर ही नहीं हो सकेगा। जी, सबसे पहला इवेंट। अब ये जो चार्जेस के ऊपर यानी कि Membrane के ऊपर जो चार्जेस का रीशफल होना, it takes place within milliseconds, यानी ये फ़ौरन जो है हो जाता है, फ्यू मिली सेकेंड्स के अंदर चार्जेस रीशफल हो जाते हैं, ताकि अगर एक स्पर्म बहुत करीब भी है सेकंड जो आ रहा है तो वो भी पहले स्पर्म के एंट्री के बाद दोबारा एंटर ना हो सके। दूसरा इवेंट जो फर्टिलाइजेशन, डबल फर्टिलाइजेशन या सेकंड स्पर्म की एंट्री को ब्लॉक करता है, that is actually formation of fertilization membrane. Fertilization membrane को समझने के लिए अगर हम एग का स्ट्रक्चर देखेंगे तो एग ही एक है प्लाज्मा Membrane, और प्लाज्मा Membrane के ऊपर जो है वो इसका एग का एनवेल्प है जिसको हम वाइटलिन Membrane कहते हैं। अब जो एग है उसके साइटोप्लाज्म का जो आउटर रीजन है उसके अंदर स्पेसिफिक ग्रेन्यूल्स होते हैं जिनको कॉर्टिकुलर ग्रेन्यूल्स कहते हैं। वो जैसे ही पहला स्पर्म एंटर होगा, कॉर्टिकुलर ग्रेन्यूल जो है they will ultimately reach to the plasma membrane of egg. Egg की प्लाज्मा Membrane के पास जाएंगे और वो अपना मटेरियल डिस्चार्ज कर देंगे वाइटलिन Membrane और जो प्लाज्मा Membrane है एग की उसके दरमियान में जो स्पेस है। अब नॉर्मली क्या होता है कि vitelline membrane is in contact या इसके बिल्कुल साथ होती है प्लाज्मा Membrane के, लेकिन जैसे ही कॉर्टिकुलर ग्रेन्यूल अपना मटेरियल डिस्चार्ज करेंगे तो अब वाइटल Membrane थोड़े से डिस्टेंस के ऊपर चली जाएगी, यानी प्लाज्मा Membrane और वाइटलिन Membrane क्या होंगे, थोड़े से सेपरेट हो जाए। वाइटल Membrane को हम एग एनवेल्प भी बोलते हैं, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे कि आपस में सेपरेट हो जाएंगे। और इसके बाद।
जैसे ही प्लाज्मा Membrane और वाइटलिन Membrane के दरमियान गैप आएगा तो यहाँ अब ये गैप क्यों आया है? क्योंकि कार्टिकुलर ग्रेन्यूल्स ने यहाँ पर मटेरियल डिस्चार्ज किया है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर वो सारे water molecules they will come here, water molecules आएंगे और वो रिजल्ट क्या होगा कि वाइटल Membrane और प्लाज्मा Membrane के दरमियान जो गैप है उसको मज़ीद जो है वो एक इंक्रीज़ कर दिया जाएगा। तो इस बहुत सारे जो वाटर मालिक्यूल्स क्या करेंगे वो स्पेस को फिल करेंगे जो वाइटल Membrane और एग Membrane के दरमियान मौजूद है। Then कार्टिकुलर ग्रेन्यूल्स जो हैं उनके पास स्पेसिफिक प्रोटीन्स थी जो उन्होंने यहाँ डिस्चार्ज की हैं। अब ये प्रोटीन क्या करेंगे, they will strengthen this vitelline membrane and will convert it into fertilization membrane. तो वो जो मटेरियल जो कार्टिकुलर ग्रेन्यूल्स ने मटेरियल रिलीज किया उसमें बहुत सारी फाइबरस प्रोटीन्स होती हैं। फाइबरस प्रोटीन्स बेसिकली क्या करती हैं, ये दे स्ट्रेंथन, वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगी जिसकी वजह से ये जो दरमियान में जो कार्टिकुलर यानी कि प्लाज्मा Membrane और वाइटल Membrane के दरमियान जो रीजन है ये आहिस्ता आहिस्ता स्टिफन हो जाएगा, सख्त हो जाएगा और उसके बाद ये अल्टीमेटली कन्वर्ट हो जाएगा इनटू द Fertilization Membrane. और ये सारा इवेंट जो है it will take place in one to two minutes जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ अगर आप इसको देख लें, ये वही इवेंट्स को एक समराइज फॉर्म में दिखाया गया है कि हमारे पास फर्स्ट स्पर्म अप्रोच कर रहा है। ये देखिए दो स्पर्म्स हैं। अब जो नीचे वाला स्पर्म है ये स्लाइटली पहले आकर जो है क्या करेगा, वाइटल Membrane को जो है वो टच कर रहा है। ओके, द नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्या होगा कि इसमें जो पहला स्पर्म जो आया उसके ऊपर जो है वो माइक्रोविलाई को सराउंड कर रही हैं। माइक्रोविलाई के सराउंड करने के साथ ही थर्ड के ऊपर आप देख रहे हैं कि माइक्रोविलाई को कम्प्लीटली सराउंड कर लेंगी एंड इट विल बी जो ट्रैप्ड और इसको इनटेक जो है कर लिया जाएगा। इसको जो है वो एग के साथ जाकर फ्यूजन के लिए जो है इसको अगर फोर्थ पिक्चर में देखें तो ये बाकायदा एग जो है वो स्पर्म स्पर्म जो है एग में एंटर हो चुका है इसके अंदर। लेकिन इसके साथ ही एक दूसरा स्पर्म भी है। पहली पिक्चर में देखें, सेकंड और थर्ड पिक्चर में अगर आप देखें तो सेकंड स्पर्म की जो है वो एंट्री पॉसिबल नहीं हो सकी बिकॉज उसके रीजन क्या है हमारे पास, नंबर वन Membrane के चार्जेस रिशफल हो गए, नंबर टू के जो कार्टिकुलर ग्रेन्यूल्स हैं उन्होंने आकर Fertilization Membrane बना दी है और इसके साथ माइक्रोविलाई जो है वो भी रिस्पॉन्स नहीं करेंगी जो सेकंड स्पर्म होगा। Last event of fertilization, fertilization के बाद जो जैसे फर्टिलाइजेशन होगी स्पर्म एंटर हो गया तो अब इसके बाद क्या होगा कि जो एग का साइटोप्लाज्म है it will start streaming movements. Specially जो आउटर साइटोप्लाज्म है जो सेल Membrane के करीब करीब का इलाका है उसमें क्या होगा कि साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग शुरू हो जाएगी, इसको साइक्लोसिस भी बोलते हैं। अब इस स्ट्रीमिंग मूवमेंट की वजह से जो it will further block the entry of second sperm, ये सेकंड स्पर्म की एंट्री फर्दर ब्लॉक हो जाएगी। स्ट्रीमिंग मूवमेंट का बेनिफिट ये है कि इससे एक तो ग्रे क्रिसेंट बनेगा। Grey crescent is very important in the developmental process. Further जो डेवलपमेंट होनी है उसमें ग्रे क्रिसेंट का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। और दूसरा इंपॉर्टेंट कि जैसे स्ट्रीमिंग मूवमेंट स्टार्ट्स होंगी तो इन स्ट्रीमिंग मूवमेंट के स्टार्ट होने की वजह से क्या डेवलपमेंट प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा।